नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया नियूस मैं हूँ आपके साथ अन्यावेदी सीधे लेकर चलते हैं आपको महराश्च के पुने ग्रेमंत्री अमिश्या क्या कुछ करें सुले साथ इन्होंने सम्विधान का विशय का है हमने जवाब ले हम सब भ्रान्तीक से बहार आए अब चुनाओ महराश्च में आया है नए नए प्रकार की इल्लुजन पवार साब खड़ा कर रहे हैं मैं आज पवार साब को कहने आया हूं हमारे देवेंद्र जी दादा सिंदे जी अज दूर से मेरा एक निरीक्षण है मैं आप लोगों के साथ सेहर करना चाहता हूं जब-जब महराश्च में भाजपा सरकार आती है मराथा को रिजरवेशन प्राप्त होता है मेरी बात ध्यान से सुनना बाद में ताली लगाना जब-जब महराश्च में भाजपा प्रा-ती मराथा रिजर्वेशन प्रापत होता है और जब-जब सरतपवार की सरकार आती है मराथा रिजर्वेशन गायब हो जाता है मैं सोच समझ करे वाक्य बोल रहा हूँ 2014 में महराष्ट में मराथा रिजर्वेशन आया Supreme Quad Clinic किया किस की सरकार थी? 14 में बताईए जरा अरे जोर से बोलो किसकी सरकार थी भाजपा सरकार थी देवेंद्र फड़नवीज हमारे मुख्य मंत्री थे हमने मराठा रिजर्वेशन देने का काम 20 में सरत पवार की सरकार आई मराठा रिजर्वेशन गायब हो गया हम आये फिर से हमने अभी भी मराठा रिजर्वेशन देने का काम किया है सरत पवार की सरकार आएगी तो मराठा रिजर्वेशन फिर से गायब हो जाएगा अब मुझे बताओ, मराथा रिजर्वेशन कंटीनुई रखना है, तो किसकी सरकार लानी चाहिए? अरे जोर से बोलो किसकी लानी चाहिए? भाईों बहनों, कन्फुजन में मत रहिए, समाज के हर तपके को न्याय देने का काम, कोई एक पार्टी ने किया है, तो भारतिये जन जन्ता पार्टी ने किया है हो, और भारतिये जन्ता पार्टी, जूट कैसे फेलाए जाए, अभी एक पुराना नोटिपिक्शन निकाल दिया, तारिक नहीं है, फैसला पुराना है, मैं भी कन्फुजन में आ गया, मैंने प्यूस गोईल जी को फोन का है क्या हुआ, प्यू इन्फुजन में मत आईए, वो सर्कुलर करकर गए थे, दस साल में एक किलो दूद का पावडर इंपोर्ट नहीं किया है, नरेंद्र मोधी सरकार ने, और अगले पांच साल तक एक ग्राम भी दूद का पावडर इंपोर्ट नहीं होगा, आज मैं आपके बीच में, ये भ् भ्रष्टाचार की बाते कर रहे हैं, भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा सरगना भारत की रादनिती में है, तो सरत पवार है, इसमें मेरे मन में कोई कन्फिजन में, आपके आरोप कर रहे हो हम पर, इस देश में, कोई भी सरकार में, भ्रष्टाचार को संस्तागत करने का का करने का काम अगर किसी ने किया तो सरत पवार आप ने किया है मैं डंके की चोट पर कहे कर दो हम पर अब रस्टा जार कारोप लगा रहे हैं और इस बार सरत पवार जी मेरा ये बापट सभागरू में बैठा हुआ कार करता है डंक से जान गया है आपके जूट नहीं चलेंगे मैं बता कर दियाता हूँ चलेंगे क्या अरे जोर चे बोलो चलेंगे क्या चलेंगे क्या गर गर जाकर जूट का जवाब देना है परदा भास कराना है ये जूट भी बोलेंगे ब्रांती भी फिलाएंगे अपने यहां विखवाद खड़ा करने का प्रयास भी करेंगे मैं सभी कार्यकरताओं को आज कहना जो, अपने आपको इस चुनाव तक साइड पर कर दीजिए, अपनी जगे कमल के हीद को केंदर में ला दीजिए, एक-एक कार्यकरता कमल को समर्पी दो, एक-एक कार्यकरता कमल को जिताने के लिए परिश्रम की पराकास्टा करे, और एक-एक कार्यकरता अपने साथी को जिताने के लिए भाजपा से भी ज्यादा परिश्रम करे, मुझे बताओ भाईयो बेनो NDA को जिताना है या नहीं जिताना है ऐसे नहीं चलेगा भई मैं बन्ये का बेटा हूँ गैरंटी के बगर वापिस नहीं जाऊँगा मुझे जरा जोर से बताईए UT को जिताने के लिए जोर लगाएंगे भाजपा का हर प्रत्यासी हम से बढ़ कर हम परिश्रम करेंगे भाईयो बेनो ये चुनाव जो है ये चुनाव का परिणम उनकी ब्रांतियों का जवाब एक बार महराश्ट रियाना और जारकंड हम जीत लेते ए राहूल गांदी का हंकार चूर-चूर हो जाएगा पूरे देश में जोम बढ़ने की जिम्मेदारी मेरे महराश्ट भाजपा के कारेकस्ताओं में आप मुझे बताओ भाई पूरे देश को फिर से एक बार चौदा से ज्यादा जोस में लाना है या नहीं लाना है अरे जोर से बोलो लाना है नहीं लाना है इसका एक मात्र रास्ता है इतियास में अब तक का सबसे बड़ा विजय महराश्ट में पूरे देश के कारेकरताओं को जोस दिलाने का काम करेगा इसकी जिम्मेदारी भाईयो बेनो आपकी भाईयो बेनो ये जो बात करते हैं महाराश के विकास की जवाब लेते हैं मैं आज सरत पवार को पुछने आया हूँ पवार साब दस साल तक आप महाराश में आपकी सरकार थी केंद्र में भी आपकी सरकार थी दस साल तक आपने महराश्ट को क्या दिया जरा हिसाब लेकर आईए दस साल में क्या दिया जूठे वादों के लावे आपने कुछ नहीं दिया भाई और बैनो UPA के दस साल में महराश्ट को केंद्र से 1,91,000 करोड मिला था सिर्फ 1,91,000 कितना मिला था जरा जोर से बोलो तो और जोर से बोलो गर-गर जाकर बताना है कितना मिला था एक मिनिट कितना मिला था फिर से बोलो नरेंद्र मोदी जी ने दस साल में 14 से 24 में 10,05,000 करोड रूपया महराश्ट को दिने और पवार साहब अगर हिसाब पे भरोसा नहीं है तो पूने का कोई चौरहा नत्यताई कर दो हमारा मूली महोल हिसाब लेकर खड़ा हो जाएगा पाई-पाई का हिसाब मैं आज भाईयो बेनो दस लाग करोड का हिसाब लेकर आया हूँ दस लाग करोड का ना उन्हेने मुंबई के लिए किया ना सिख के लिए किया ना पुना के लिए किया ना नागपूर के लिए किया चारो सहरो का विकास अगर किसी ने किया तो नरेंद्र मोधी सरकार ने किया